दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका परीक्षा खबरी में। 10 फरवरी 2022 की महत्वपूर्ण खबरों को देखेंगे। इंडिया टेलीकॉम 2022 केंद्रीय रेल संचार तथा इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी संचार मंत्री वैश्विक अश्विनी अश्विनी वैष्णव ने इंडिया टेलीकॉम 2022 एक विशेष अंतर्राष्ट्रीय व्यापार एक्सपो का उद्घाटन किया। यह वाणिज्य विभाग की मार्केट एक्सेस इनिशिएटिव स्कीम के तहत 8 से 10 फरवरी 2022 तक आयोजित किया जा रहा है। इस कार्यक्रम का आयोजन telecom equipment and services export promotion council द्वारा किया जा रहा है। तो अश्विनी वैष्णव जी ने इसका उद्घाटन किया, ध्यान रखिएगा। संग्रहालयों पर पहला वैश्विक शिखर सम्मेलन आयोजित होगा। संस्कृति मंत्रालय के तत्वाधान में पहला वैश्विक शिखर सम्मेलन अपने प्रकार का होगा। भारत सरकार इसको इसको आयोजित करेगी। ठीक 15 से 16 फरवरी 2022 को भारत में संग्रहालयों की पुनर्कल्पना पर अपनी तरह का पहला दो दिवसीय वैश्विक शिखर सम्मेलन आयोजित होगा। ग्लोबल समिट संग्रहालय के विकास के क्षेत्र में अग्रणी दिग्गजों, डोमेन विशेषज्ञों और चिकित्सकों को एक साथ लाया जाएगा। 25 से अधिक संग्रहालय विज्ञानी और संग्रहालय पेशेवर संग्रहालयों के लिए नई प्राथमिकताओं और कार्य प्रणालियों में संलग्न होंगे। स्नोग्लू दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू कैफे है। क्या नाम है? इग्लू आप, आपको पता है बर्फीले प्रदेशों में मकान जो विशेष प्रकार के डिजाइन मकान बनते हैं उनको इग्लू कहा जाता है। तो स्नोग्लू क्या है? स्नो से बर्फ, तो याद रखेगा स्नो ग्लू दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू कैफे है। हाल ही में गुलमर्ग जम्मू कश्मीर में खोला गया दुनिया का सबसे बड़ा इग्लू कैफे। इस कैफे का नाम स्नोग्लू है। इससे पहले सबसे बड़ा कैफे स्विट्जरलैंड में था। बर्फ से बनाए जाने वाले घर को इग्लू कहा जाता है। तो ये स्नोग्लू कहाँ है? जम्मू कश्मीर में, गुलमर्ग में। सूचना और प्रसारण मंत्रालय ने सेंट्रल मीडिया एक्रीडेशन गाइडलाइन 2022 जारी की। इसमें एक कठोर प्रावधान शामिल है जिसके तहत यदि कोई पत्रकार भारत की संप्रभुता और अखंडता के लिए हानिकारक है तो मान्यता को निलंबित या वापस ले लिया जा सकता है। जो राष्ट्रीय मान्यता प्रदान की जाती है पत्रकारों को, अगर पत्रकार देश विरोधी कोई बात करता है, अखंडता को खंड-खंड करने वाली कोई बात करता है, तो उसकी मान्यता वापस लेने का प्रावधान इसमें किया गया है। मान्यता प्राप्त मीडिया कर्मियों को अपने प्रोफाइल पर भारत सरकार से मान्यता प्राप्त शब्दों का उपयोग करने से प्रतिबंधित कर दिया जाएगा। इसमें कंशोल उत्सव, कंछोट उत्सव क्या है? ये नाग संस्कृति के अनुयायियों के लिए एक धार्मिक कार्यक्रम है। हाल ही में जम्मू और कश्मीर के डोडा में इसको मनाया गया। लोग देवी पार्वती के साथ भगवान शिव के विवाह का जश्न मनाते हैं और अपने जीवन साथी की लंबी उम्र की प्रार्थना करते हैं। इसे गौरी तृतीया भी कहा जाता है, कंछोट उत्सव। ASEAN India high level conference on renewable energy, तो नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय, विदेश मंत्रालय, ASEAN centre for energy और इंडोनेशिया ने संयुक्त रूप से ASEAN India high level conference on renewable energy की मेजबानी की है। यह the energy and resource institute के सहयोग से आयोजित किया जा रहा है। इस सम्मेलन की theme experience and innovations for integrated renewable market है। ध्यान रखिएगा, इससे संबंधित जो प्रश्न आएगा इसमें कौन-कौन मेजबान थे, तो इंडोनेशिया, नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय भारत सरकार, विदेश मंत्रालय भारत सरकार और आसियान सेंटर फॉर एनर्जी, इन चार ने इसकी मेजबानी में भाग लिया, मतलब इसकी मेजबानी कर रहे हैं। टेरी जो है the energy and resource institute के सहयोग से इसको आयोजित किया जा रहा है। इस सम्मेलन के theme experience and innovation for integrated renewable market है। ध्यातव्य है कि भारत विश्व भर में रीन्यूएबल एनर्जी, विशेषकर सौर ऊर्जा की बात करें तो एक नया नेतृत्वकर्ता बन के उभरा है और उसका साक्षात प्रमाण दो योजनाएँ हैं। एक तो अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का निर्माण, उसमें बड़े-बड़े देशों का जुड़ना, बड़ी मात्रा में देशों का भाग लेना। दूसरा वन सौर वन वर्ल्ड वन ग्रिड, वो जो योजना है वो अपने आप में दर्शाती है कि भारत आने वाले समय में रिन्यूएबल एनर्जी के क्षेत्र में अगर बात की जाए तो ये पूरे विश्व का नेतृत्व करता नजर आएगा। तो उसी तत्वाधान में, उसी विस्तार में कह सकते हैं ये भी एक आयोजन है। ऊर्जा और संसाधन संस्थान टेरी की बात करें तो ऊर्जा और संसाधन संस्थान एक गैर लाभकारी अनुसंधान संस्थान है जो भारत और वैश्विक दक्षिण के लिए ऊर्जा तो ऊर्जा और संसाधन संस्थान टेरी एक गैर लाभकारी अनुसंधान संस्थान है जो भारत और वैश्विक दक्षिण के लिए ऊर्जा, पर्यावरण, सतत विकास के क्षेत्र में अनुसंधान कार्य करता है। अभी आप ये सोच रहे हैं वैश्विक वैश्विक दक्षिण क्या है? वैश्विक दक्षिण मतलब बहुत सारे लोगों के मन में आ रहा होगा कि ये जरूरी दक्षिणी गोलार्ध में जो देश हैं उन देशों के लिए प्रयुक्त होता है, तो ये गलत है। उत्तरी गोलार्ध हो या दक्षिणी गोलार्ध हो, जो विकासशील देश हैं, अल्पविकसित देश हैं, उनके लिए वैश्विक दक्षिण, और जो विकसित देश हैं उनके लिए वैश्विक उत्तर की संकल्पना की गई है। तो वैश्विक उत्तर और वैश्विक दक्षिण, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे एक ये वर्ड है तो कंफ्यूज मत होइएगा। तो 1974 में स्थापित इस संस्थान को पूर्व में टाटा ऊर्जा अनुसंधान संस्थान के नाम से जाना जाता था तथा वर्ष 2003 में इसका नाम परिवर्तित कर ऊर्जा और संसाधन संस्थान कर दिया गया था। डेली Current affairs क्विज में क्या है, तो बैंकिंग और वित्तीय धोखाधड़ी के सलाहकारी बोर्ड के प्रमुख कौन हैं? तो ये है टी एम भसीन। बैंकिंग और वित्तीय धोखाधड़ी के लिए सलाहकार बोर्ड के प्रमुख टी एम भसीन हैं। भारतीय शास्त्रीय नृत्य कथकली की प्रमुख मिलिना साल्विनी जिनका निधन हो गया किस देश की थी? तो ये फ्रांस की थी। भारतीय शास्त्रीय नृत्य सिखाने के लिए जानी जाने वाली फ्रांस की प्रसिद्ध कथकली नृत्यांगना मिलिना साल्विनी का निधन हो गया है। वह चौरासी वर्ष की थी। भारत सरकार ने आधिकारिक तौर पर एयर इंडिया को टाटा समूह को सौंप दिया है। इस सौदे का जो कीमत थी कितनी थी? तो ये अठारह हज़ार करोड़ रुपए थी। तो भारत सरकार ने आधिकारिक तौर पर भारत के ध्वजवाहक एयर इंडिया को टाटा समूह की सहायक कंपनी टेलेस प्राइवेट लिमिटेड को सौंप दिया। लगभग उनहत्तर वर्ष बाद समूह का अधिग्रहण किया गया। सौदे का कुल मूल्य अठारह हज़ार करोड़ रुपए है। सरकार ने किस राशि से ऊपर के सभी धोखाधड़ी मामलों को कवर करने के लिए बैंकिंग और वित्तीय धोखाधड़ी सलाहकार बोर्ड के दायरे के विस्तार की घोषणा की है? तो तीन करोड़ रुपए, ध्यान रखिएगा, केंद्रीय सतर्कता आयोग और वित्त मंत्रालय ने मौजूदा ए बी बी एफ एफ के दायरे को सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक और सार्वजनिक क्षेत्र के वित्तीय संस्थानों में तीन करोड़ रुपए और उससे अधिक की राशि से जुड़े सभी धोखाधड़ी के मामलों को कवर करने के लिए बढ़ा दिया है। सक्रिय यूपीआई आईडी वाले भारतीय ग्राहकों को उनके बैंक खातों में रियल टाइम अंतर्राष्ट्रीय भुगतान प्राप्त करने में सक्षम बनाने के लिए किस संस्था ने एनपीसीआई के साथ भागीदारी की है? तो टेरापे ने टेरापे ने एनपीसीआई इंटरनेशनल पेमेंट्स लिमिटेड के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, जो सक्रिय यूपीआई आईडी वाले भारतीय ग्राहकों को टेरापे की सुरक्षित भुगतान तकनीक के माध्यम से अपने बैंक खातों में रियल टाइम अंतर्राष्ट्रीय भुगतान प्राप्त करने की अनुमति देगा। A little book of India celebrating 75 years of independence नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो रस्किन बॉन्ड ने पुस्तक लिखी है, चर्चित पुस्तक थी। मानसिक स्वास्थ्य देखभाल में डॉक्टरों को प्रशिक्षित करने के लिए किस राज्य ने भारत में अपनी तरह का पहला ब्रेन हेल्थ इनिशिएटिव लॉन्च किया है? तो कर्नाटक सरकार ने। वहाँ के स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर के सुधाकर ने मानसिक स्वास्थ्य देखभाल में सामान्य चिकित्सकों को प्रशिक्षित करने के लिए कर्नाटक मस्तिष्क स्वास्थ्य पहल शुरू की है। नीति आयोग के सहयोग से निमहंस द्वारा शुरू की गई पहल को पायलट आधार पर बंगलुरु, कोलार और चिकबल्लापुर जिलों में शुरू किया जा रहा है। किस राज्य के मंत्रिमंडल ने सरकारी स्कूलों को मजबूत करने के लिए मन उरु मन बड़ी, माना उरु माना बड़ी कार्यक्रम को मंजूरी दी है? किस लिए? सरकारी स्कूलों को जो आधारभूत ढांचा है मजबूत करने के लिए तेलंगाना ने। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही था दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।